हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ का जो सीबीएसई का सैंपल पेपर है वो डिस्कस करेंगे, जो टर्म वन के लिए सीबीएसई ने इशू किया है। आ, इसमें आपका एमसीक्यू बेस्ड जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो बताए गए हैं कि किस तरह का पैटर्न रहेगा, कितनी किस कितने चैप्टर में से कितने कितने मार्क्स के क्वेश्चंस आएँगे और किस तरह के क्वेश्चंस होंगे, ये सब यहाँ पर बताए हुए हैं। तो आपके ये क्वेश्चन जो है टोटल आपके आपका 25 मार्क्स का आपका ये एग्ज़ाम होगा और ये 60 मिनट्स मिलेंगे आपको इसको कंप्लीट करने के लिए। इसमें आपके पास दो सेक्शन हैं। पार्ट ए के अंदर आपका जो है वो आपकी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल वाली बुक में से आएगा फाइव मार्क्स का, जिसमें आपके first, second and third three units आपकी रहेंगी। फर्स्ट आपकी कम्युनिकेशन स्किल की, सेल्फ मैनेजमेंट स्किल्स की और information and communication technology skills. इसमें से आपके टू टू क्वेश्चन आएंगे वन वन मार्क्स में, जिसमें से आपको फाइव क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। इसी तरीके से पार्ट बी के अंदर आपका जो है वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक यानी आपकी जो मेन बुक है उसमें से आपका आएगा ट्वेंटी मार्क्स का, जो आपके जो है इसमें से भी फर्स्ट, सेकंड और थर्ड यूनिट आपके आएंगे, जिसमें से फाइव, एट और फोर्टीन क्वेश्चन आएंगे। टोटल आपके ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन होंगे, जिसमें से आपको ट्वेंटी क्वेश्चंस जो है वो अटेम्प्ट करने हैं। किस तरह के क्वेश्चंस होंगे ये एक बार हम देख लेते हैं। यहाँ हमारे पास पहला क्वेश्चन है जो आपकी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल बुक में से है। Which of the following is not classified as non verbal communication? Non verbal communication कौन सा इनमें से नहीं है? वर्बल कम्युनिकेशन जहाँ पर हम शब्दों का वर्ब का इस्तेमाल करते हैं, और जो नॉन वर्बल इसमें नहीं है। तो इसमें हमारे पास साइन जो हम इस्तेमाल करते हैं, साइन, साइन के अंदर हम कई बार वर्ड्स का भी यूज़ कर लेते हैं, तो साइन ही ऐसा है जिसके अंदर हम नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में नहीं आता है। अदरवाइज आई कॉन्टेक्स्ट में कोई वर्ड का यूज़ नहीं होता है, गेस्चर्स में नहीं होता है और बॉडी लैंग्वेज में भी नहीं होता है। तो सही आंसर इसका साइन है। सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, the mean by which a message is sent is called. किस चीज़ के थ्रू हम मैसेज को सेंड करते हैं? तो मैसेज सेंड कर जिस चीज़ के थ्रू किया जाता है उस चीज़ को बोलते हैं चैनल। चैनल या मीडियम यानी किस माध्यम से हमारा जो कम्युनिकेशन या मैसेज जा रहा है। थर्ड क्वेश्चन है, it refers to a state of psychological tension and discomfort originating from unforeseen, difficult, confusing and challenging situation. हमारी हमारी लाइफ में बहुत सारे चैलेंजिंग सिचुएशन या कंफ्यूजिंग सिचुएशंस आती हैं, उसमें हमारा हम जो ये कह सकते हैं डिस्कम्फर्ट फील करते हैं और जो साइकोलॉजिकल टेंशन है उसको उस इस स्टेट को हम क्या बोलते हैं? उस स्टेट को हम बोलते हैं स्ट्रेस मैनेजमेंट, जब हम चीज़ों को उस उस स्ट्रेस को ठीक करना चाहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ हमारे पास, realistic belief and trust of an individual is one's own judgement, capabilities and worthiness is called as self confidence. यानी हमारे पास हमारी खुद की क्या जजमेंट है, हम अपने ऊपर कितना भरोसा करते हैं, हमारी हम जो डिसीजन ले रहे हैं वो ठीक है या नहीं है, वो हमारे सेल्फ सेल्फ कॉन्फिडेंस को शो करता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस को रिप्रेजेंट करता है। And the elementary unit of memory is bit, यानी सबसे छोटी यूनिट जो है मेमोरी की वो बिट होती है। बिट मिलके बाइट बनता है, फिर बाइट मिलके निबल बनता है, निबल मिलके किलोबाइट बनता है, then megabyte, then gigabyte and terabyte. But सबसे छोटी यूनिट एलिमेंट्री का मतलब है सबसे बेसिक और छोटी यूनिट होती है एक बिट, जिसमें एक जीरो या वन स्टोर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास, dash means an attempt to acquire sensitive information such as user name और पासवर्ड। तो ये आपके पास एक तरह का अटैक होता है जिसमें आपका यूज़र नेम पासवर्ड जो है वो जो है आपकी चोरी करने की कोशिश की जाती है। इस अटैक को बोलते हैं फिशिंग अटैक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number seven, which of the following key move the cursor, text cursor to the beginning of line. कौन सी की प्रेस करने से हमारा जो कर्सर है वो लाइन के बिल्कुल बिगिनिंग में आ जाएगा, that is your home key. Home key press करेंगे तो कर्सर आपका बिल्कुल लाइन के स्टार्टिंग में आ जाता है। Which of the following operation will create duplication of table. Table आपका डुप्लीकेशन इन चारों ऑप्शन में से किस ऑप्शन के थ्रू क्रिएट होगा, तो आप कॉपी करेंगे टेबल तो उसकी आप डुप्लीकेट बना सकते हैं। Which tab is use to add header in a document. Document में अगर आपको हेडर ऐड करना है तो वो ऑप्शन कहाँ आता है, वो ऑप्शन आपका इंसर्ट मेन्यू के अंदर होता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, dash bar is located at the top of the window and shows the name of the currently open document. आपने कौन सा डॉक्यूमेंट ओपन किया हुआ है, किस सॉफ्टवेयर में आप काम कर रहे हैं, ये इन्फॉर्मेशन आपके पास एक टॉप पार्ट में होती है विंडो के, जिसको हम बोलते हैं टाइटल बार। सबसे ऊपर होती है, उसमें आप किसी भी सॉफ्टवेयर में ओपन करेंगे तो उसमें सॉफ्टवेयर का नाम और डॉक्यूमेंट का नाम होता है जो आपने ओपन किया हुआ है। नेक्स्ट इलेवंथ नंबर क्वेश्चन है हमारे पास, shortcut key is use to undo. Undo करने के लिए हमारे पास कंट्रोल जेड शॉर्टकट की होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, which is not a type of alignment. किस तरह की अलाइनमेंट नहीं होती वर्ड प्रोसेसर में, तो हमारे पास लेफ्ट, सेंटर, राइट, जस्टिफाई, चार तरह की अलाइनमेंट होती है। मिडल नाम से कोई भी अलाइनमेंट नहीं होती है, तो ये गलत ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, dash refers to the fact of raw material which are process to get the information. हम किस चीज़ को रो फैक्ट्स या बोलते हैं, that is data, data, data को बोला जाता है कि ये हमारे पास एक तरह से कच्चा डेटा है, रॉ मटेरियल बोल दीजिए, रो फैक्ट्स बोल दीजिए, जिसको प्रोसेस करके हम इंफॉर्मेशन बनाते हैं। कंप्यूटर का यही काम होता है बेसिकली। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, in a home row approach called horizontal approach, all the fingers of the both hands rest on home keys during the keyboard operation. जब आप कीबोर्ड पे टाइपिंग कर रहे होते हैं तो उस टाइम पे आप अपनी कितनी फिंगर्स को कीबोर्ड पर जो है वो रेस्ट करते हैं, यानी कहाँ से आप स्टार्टिंग करते हैं, तो टोटल हमारी, हमारे थम्स को छोड़ के टोटल हमारे एट फिंगर्स होती हैं जो हम कीबोर्ड पे हमारी रखी हुई होती हैं, जिन्हें हम ऊपर या नीचे करके जो है अपनी पूरी टाइपिंग करते हैं। Dash is the area where the text to be typed and displayed. हमारे डॉक्यूमेंट के अंदर जो भी हम अपना काम कर रहे हैं उसमें वो एरिया जहाँ पर हम अपना टेक्स्ट टाइप करते हैं उसको हम यहाँ पर टेक्स्ट पैनल बोलते हैं।
ओपन ऑफिस और लिब्रे ऑफिस में, जबकि एम एस वर्ड में अगर आप बात करें तो टेक्स्ट एरिया भी उसको बोल दिया जाता है, और टेक्स्ट बॉक्स भी इसमें सही है क्योंकि टेक्स्ट बॉक्स के अंदर भी हम टेक्स्ट टाइप करके लिख सकते हैं। बट कहाँ पर डिस्प्ले होता है तो ये आपका मेन जो एरिया होता है वो टेक्स्ट पैनल या टेक्स्ट एरिया होता है। ये आपके डॉक्यूमेंट के जो बॉर्डर होता है उसके और मार्जिन के जो बीच में जगह होती है सेंटर में, वो आपका टेक्स्ट पैनल या टेक्स्ट एरिया कहलाता है, जो जिसमें हम अपने डॉक्यूमेंट को लिखते हैं। मार्जिन में तो कुछ आ ही नहीं सकता, तो मार्जिन के अंदर जो, जो आपका डॉक्यूमेंट होता है वो आपका टेक्स्ट पैनल या टेक्स्ट एरिया कहलाता है, जहाँ पर हम अपने डॉक्यूमेंट में कुछ भी लिखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 है, dash services performing business operation through an outside provider. किस चीज़, कौन सी ऐसी चीज़ है, क्या, क्या वो टर्म यूज़ की जाती है जब कोई बिजनेस अपना कुछ काम किसी और से करवाता है, दैट इज़ बीपीओ, दैट उसको बोलते हैं बिजनेस प्रोसेस को आउटसोर्स कर देना, हमने बीपीओ बोल देते हैं उस चीज़ को, जब हम अपना काम किसी दूसरी कंपनी से करवाते हैं। Dash colour indication stand for right input exceeding the acceptable time frame in a rapid typing tutor. Rapid typing tutor, tutor के अंदर अगर आप काम कर रहे हैं और आप कोई उसमें राइट इनपुट लिखते हैं लेकिन उसमें आपका टाइम ज़्यादा हो जाता है, तो उसमें आपके पास वो जो हाईलाइट होके आएगा वो आपका येलो कलर से हाईलाइट होके आता है। What is the full form of L M S? L M S की क्या फुल फॉर्म है आईटी के अंदर? That is learning management system बोलते हैं इसको, लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम। ये एक सॉफ्टवेयर हो सकता है आपका फुल फ्लैज, जो पर्टिकुलरली आपको बहुत, जितने भी आपके जो टीचर या स्टूडेंट हैं सबके लिए बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं इसमें, फुल फ्लैज सिस्टम होता है एक तरह से ये। क्वेश्चन नंबर 19 है इसमें, a word processor help us to look up synonyms and antonyms in the thesaurus option के अंदर आपके पास आप सिनोनिम्स और एंटोनिम्स चेक कर सकते हैं किसी भी वर्ड प्रोसेसर के अंदर। क्वेश्चन नंबर 20 है, the default orientation of the page is portrait. Portrait यानी लेंथ में, इसमें लेंथ ज़्यादा होती है डॉक्यूमेंट की, विड्थ कम होती है, तो, तो वो जो लेआउट होता है उसको हम पोर्ट्रेट मोड बोलते हैं। The dash is an arrangement of rows and columns. Columns और रोज के अरेंजमेंट को हम बोलते हैं टेबल। इंटरसेक्शन को सेल बोलते हैं, याद रखिएगा, बट उसका अरेंजमेंट जो है टोटल उसको टेबल बोलते हैं। अगर इंटरसेक्शन बोल देता है तो वो सेल बोलते हैं, या सिंगल यूनिट बोल सकते हैं टेबल की। Which of the following a way of selecting word in word processing processor using mouse. Mouse का यूज़ करके अगर आप वर्ड प्रोसेसर के अंदर सिलेक्शन करना चाहते हैं किसी सिंगल वर्ड का, तो उसके लिए आप डबल क्लिक यूज़ करते हैं, सब जगह चलता है ये। डबल क्लिक करेंगे तो आपका पूरा वर्ड जो है सेलेक्ट हो जाता है। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर 23 है आपके पास, I T E S is also called web enabled service या रिमोट सर्विस भी बोलते हैं आपके आई टी ई एस को।
क्वेश्चन नंबर 24 है, F and J are called home, sorry guide keys बोलते हैं इनको। आप एफ एंड जे को अपने कीबोर्ड में अगर ध्यान से देखेंगे तो इस पर आपको छोटे-छोटे से माइनस के साइन उभरे हुए नजर आएंगे, जो आप फिंगर से टच करके फील कर सकते हैं। अब बगैर देखे आप ये चेक कर सकेंगे आपकी फिंगर्स कौन सी कीज़ पर हैं, आप जल्दी से उस पर जंप कर सकें। इसलिए एफ एन जे थोड़ी सी स्पेशल कीज़ होती हैं, अगर आप कीबोर्ड में चेक करेंगे तो इसलिए इनको गाइड की बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, there are, there should be at least dash centimetre of distance between your eyes and screen. इसमें आपका सही आंसर है 60 और 65, इतना सेंटीमीटर का कम से कम डिस्टेंस जो है एवरेज डिस्टेंस होना चाहिए आपके और आपकी आईज़ के और आपके मॉनिटर के बीच में, कंप्यूटर की स्क्रीन के बीच में। क्वेश्चन नंबर 26 है, the dash is one of, uh, is the one which display the result of a lesson which has been already completed. ये आपके जो टाइपिंग ट्यूटर है उसकी बात कर रहा है। टाइपिंग ट्यूटर के अंदर आपने कितने लेसन कंप्लीट कर दिए हैं, ये आपके स्टेटिक्स विंडो होती है जिसमें आप चेक कर सकते हैं कि भाई इतने लेसन आपने कंप्लीट कर लिए और इतने आपके रहते हैं। इसके बाद कुछ और एक सेक्शन सी है जिसमें आपके कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे, थोड़े से इनडायरेक्ट हैं ये, बट ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आसान है। क्वेश्चन नंबर 27 पढ़ के देखते हैं एक बार। इसमें, अ, टोटल 6 क्वेश्चन है जिसमें से आपको 5 अटेम्प्ट करने हैं। Mister Rajan wants to write x square but when he writes this he shows it shows x two. तो वो जो 2 है वो सही पोजीशन पर अगर वो लाना चाहता है ऊपर की तरफ, तो उसके लिए उसका क्या ऑप्शन यूज़ करना पड़ेगा, उसके लिए उसको सुपर स्क्रिप्ट यूज़ करना पड़ेगा। सुपर स्क्रिप्ट का ऑप्शन होता है, उसको सेलेक्ट करके सुपर स्क्रिप्ट का ऑप्शन क्लिक करेंगे तो टू जो है वो ऊपर चला जाएगा। इसी तरीके से Rashi is an accountant, she wants to take out print out of the balance sheet, width wise चाहिए उसको, यानी डॉक्यूमेंट के अंदर उसको विड्थ ज़्यादा चाहिए, उसकी लेंथ कम चाहिए। कुछ डॉक्यूमेंट ऐसा है जिसमें ज़्यादा कॉलम्स हैं उसमें, यानी विड्थ ज़्यादा है उसकी, तो उसके लिए उसे क्या चेंज करना पड़ेगा, उसको उसका जो ओरिएंटेशन है पेज का वो चेंज करना पड़ेगा, वो पोर्ट्रेट से उसको लैंडस्केप करना पड़ेगा। तो दो ओरिएंटेशन होते हैं पेज के, पोर्ट्रेट या लैंडस्केप। पोर्ट्रेट में लेंथ आपकी ज़्यादा होती है, विड्थ कम होती है, और जब हमें विड्थ ज़्यादा चाहिए होती है, विड्थ में डॉक्यूमेंट चाहिए होता है, तो हम लैंडस्केप मोड में चेंज कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 29 है हमारे पास, Garima has created a document in word processor, she wants to give, uh, headings in bold text but her mouse is not working. वो कुछ टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहती हैं बट उसका जो माउस है वो काम नहीं कर रहा है, तो कीबोर्ड के थ्रू कौन सी शॉर्टकट की है जो वो यूज़ कर सकते हैं। तो बोल्ड करने के लिए जो हमारी शॉर्टकट की यूज़ होती है that is control B. Question number 30 है that, uh, doctor Akshat is a medical practitioner, he needs to perform surgery for his patient but for that he required to monitor her heart beat. उसे उसकी हार्ट बीट चेक करनी है। uh, अक्षत जो है एक मेडिकल प्रैक्टिशनर है और वो एक पेशेंट की सर्जरी कर रहे हैं, बट पेशेंट की सर्जरी करने के साथ उन्हें हार्ट बीट पेशेंट की चेक करनी है, तो उसके लिए कौन सा डिवाइस वो मोस्ट सुटेबली यूज़ करेंगे। तो हार्ट बीट जो नज़र आती है वो आपकी ईसीजी में नज़र आती है।
क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, Himanshu is a practising to type of a notepad. Notepad पे वो कुछ टाइपिंग कर रहा है प्रैक्टिस की। By mistake he has written wrong spelling किसी चीज़ की लिख दी है और वो उसको डिलीट करना चाहता है। उसका जो कर्सर है जहाँ पर प्लेस है उसके लेफ्ट साइड में डिलीट करना चाहता है, तो उसके लिए वो कौन सी की यूज़ करेगा? तो कर्सर के अगर हमें लेफ्ट साइड वाला डिलीट करना है तो उसके लिए हम बैक स्पेस की का यूज़ करते हैं। डिलीट के करेंगे तो वो राइट साइड वाला डिलीट कर देता है कर्सर के। इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, Gautam has prepared a project for his school in a word processor. एक प्रोजेक्ट बनाया है गौतम ने अपने वर्ड प्रोसेसर में स्कूल के लिए। In his document he want to change the occurrence of when, when की ऑक्यूरेंस को वो वेयर में बदलना चाहता है, तो उसके लिए वो कौन सा ऑप्शन यूज़ करेगा वर्ड प्रोसेसर में? इसके लिए हमारे पास फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन होता है, इसमें हम किसी एक पर्टिकुलर वर्ड को किसी दूसरे वर्ड से या वर्ड से रिप्लेस करवा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, Namita teacher asked her to practice the key strokes of numeric keypad. Numeric keypad पे काम करने के लिए कहा है नमिता की टीचर ने उसको। She notice that the keypad works in dual mode. जो आपका कीपैड होता है की, कीबोर्ड के अंदर जो आपका राइट साइड में एक अलग से कुछ कीज होती हैं जिस पे आपके नंबर्स वगैरह लिखे होते हैं, उसको न्यूमेरिक कीपैड बोलते हैं। Identifies the key that help in changing the mode from numeric to arrow. उसमें वो डुअल मोड में काम करता है, उसमें नंबर्स भी लिखे होते हैं, उसमें एरोज भी बने होते हैं। तो अगर वो मोड को चेंज करना है तो उसके लिए उसी ही न्यूमेरिक कीपैड में आप अगर देखेंगे ध्यान से तो टॉप में आपकी जो है कॉर्नर में, लेफ्ट कॉर्नर में एक की होती है, ज़्यादातर नम लॉक की। अगर आप उसको प्रेस करेंगे तो आप कई ज़्यादातर उसमें एक, एक एलईडी भी लगी होती है कहीं ना कहीं, जो आपको बताता है कि नम लॉक की ऑन है या ऑफ है, जिसमें आप उसे दो मोड में यूज़ कर सकते हैं। एक मोड में आपके नंबर्स टाइप होंगे और दूसरे में वो एरो की तरह काम करेगा। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे आपके जो आपको सैंपल के तौर पे दिए गए हैं, जो आपके, आ, जो पूछे जा सकते हैं आपके एग्ज़ाम में। एंड इसकी आपको प्रिपरेशन करनी है अच्छे से। इसमें कहीं कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा मैंने और भी बहुत सारे क्वेश्चंस चैप्टर वाइज बनाए हैं, आप उनको भी रेफ़र कर सकते हैं, जिससे आपको आइडिया मिल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आने वाले हैं। और अब पेपर के लिए अच्छे से तैयारी कीजिए। कहीं कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.